तेजस्वी जी एक बार गृह राज्य मंत्री से मिले थे फ्लाइट में और उन्होंने इच्छा व्यक्त की थी कि उनका चूंकि पूरा परिवार का जेल जाना निश्चित है तो उनके जेल जाने से बचाया जाए और उसमें वो भाजपा को समर्थन करने को तैयार हैं, भाजपा की सरकार बनाने को तैयार हैं, लेकिन भाजपा ने इस तरह का कॉम्प्रोमाइज करके अपना सरकार बनाना उचित नहीं समझा। तेजस्वी यादव जी का पूरा परिवार जितने हजारों करोड़ के घोटाले में है, वह कितने भी अपने विधायकों का शरण ले लें, उनको जेल जाना ही पड़ेगा।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बीजेपी सांसद और केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय को लेकर पिछले दिन तेजस्वी यादव ने एक बड़ा खुलासा किया, लेकिन उनके इस खुलासे के बाद अब बिहार में सियासत काफी ज्यादा गर्म हो गई है और खुलासों का एक दौर शुरू हो गया है, क्योंकि नित्यानंद राय पर तेजस्वी यादव के खुलासे के बाद अब बीजेपी ने भी बड़ा काउंटर किया है और तेजस्वी यादव पर एक बड़ा खुलासा किया है। यह खुलासा किसी और ने नहीं बल्कि बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने किया है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने बताया कि कभी राजद यानी तेजस्वी यादव बीजेपी के समर्थन से सरकार बनाना चाहते थे। वो चाहते थे कि बीजेपी उनका सपोर्ट करे। उन्होंने बताया कि नित्यानंद राय और तेजस्वी यादव की मुलाकात एक बार फ्लाइट में हुई थी और वहीं पर तेजस्वी यादव ने इस बात का जिक्र किया था। वो चाहते थे कि बीजेपी के साथ मिलकर बिहार में वो सरकार बनाए और वो मुख्यमंत्री बने। संजय जायसवाल ने यह भी कहा कि तेजस्वी यादव यह सरकार बनाकर इस कोशिश में लगे हुए थे कि उनकी जो परिवार पर तमाम जो जांचें चल रही हैं उसे रोका जाए और उनके परिवार वालों को जेल जाने से बचाया जा सके। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने यह भी कहा कि भले ही तेजस्वी यादव चाहते थे कि बीजेपी उनका समर्थन करे और एक साथ मिलकर वो सरकार बनाए, लेकिन बीजेपी भ्रष्टाचारियों के साथ कभी समझौता नहीं कर सकती है। इसीलिए बीजेपी ने तेजस्वी यादव के साथ कभी भी जाना पसंद नहीं किया। और संजय जायसवाल ने इस बात पर जोर दिया कि जिस प्रकार के भ्रष्टाचार में तेजस्वी यादव का परिवार लिप्त है, उसके बाद उनके पूरे परिवार वालों का जेल जाना तय है, उन्हें कोई भी नहीं बचा सकता है। तो अब बिहार की सियासत खुलासों के एक दौर से गुजर रही है। एक तरफ आरजेडी के नेता और बिहार में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव यह खुलासा करते हैं कि जब बीजेपी सांसद को मंत्री नहीं बनाया गया था तो नित्यानंद राय काफी ज्यादा निराश हो गए थे और वो इसलिए आरजेडी में शामिल होना चाहते थे। लेकिन अब बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने बड़ा खुलासा किया और ये कहा कि तेजस्वी यादव चाहते थे कि बीजेपी के साथ मिलकर वो सरकार बनाए और उनके परिवार वाले जेल जाने से बचे। अब ये खुलासों का दौर कितना और आगे जाएगा ये देखने वाली बात होगी। और साथ ही साथ संजय जायसवाल ने जो प्रतिक्रिया दी है उस पर आरजेडी क्या स्टैंड लेती है और वो क्या जवाब देती है ये भी सुनने लायक होगा। आप बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।